आदाब, नमस्कार। QNS TV आप सभी का स्वागत करता है और मैं हूं आंचल मिस्कीन। चलिए दोस्तों, हम हमारे आज के इस पेशकश की शुरुआत करते हैं। पेड़, जब ये शब्द दोस्तों हम सुनते हैं तो दिमाग में कई तरह की इमेजेस क्रिएट होती हैं, जैसे ठंडी हवा, ठंडी छाया, फ्रूट्स वगैरह। और अगर हम 90s या उससे पहले की जनरेशन की बात करें तो उस दौरान की जो बचपन की मेमोरीज़ थी, ये पेड़ उसकी बहुत ही खूबसूरत मेमोरीज़ का हिस्सा रहे हैं। अब अगर किसी केस में आपको सुनने को मिले कि पेड़ आपके लिए जानलेवा साबित हो सकते हैं तो इस पर आप क्या कहेंगे? इसी से जुड़ा एक मसला डिस्ट्रिक्ट गांदरबल के गलदरपोरा शहपोरा इलाके के रहने वालों ने हम तक पहुंचाया। उनका कहना था कि उनके घर से 10 फीट की दूरी पे कुछ 30 साल पहले सोशल फॉरेस्ट्री डिपार्टमेंट ने पॉपुलर के ढेरों पेड़ लगाए थे जो आज मैच्योर हो चुके हैं। अब ये इतने लंबे हो चुके हैं कि उस इलाके के घरों पर अब इन पेड़ों से खतरा बना हुआ है। आप सोचते होंगे कि पेड़ कैसे खतरा बन सकते हैं। अब जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये पेड़ कितने लंबे हो चले हैं। आंधी तूफान आने पर ये पेड़ जिस तरह तेज़ हवा से झूलते होंगे वो नज़ारा डरावना होगा। इन हालातों में ये पेड़ कभी भी गिर सकते हैं और इनके गिरने से वैसा ही नज़ारा दिखेगा जैसा एवलांच या अर्थक्वेक आने से दिख सकता है। घर टूटकर मिट्टी का ढेर बन सकता है, घर के अंदर के लोग मर सकते हैं। अब हाल ही में जो आंधी तूफान आया था उस पर वहाँ के लोगों का कहना था कि वो तब तक अपने घरों से बाहर रहने को मजबूर रहे जब तक तूफान नहीं थमा। ये बात, ये सिनेरियो हल्के में लेने वाला तो बिल्कुल नहीं है। जो वहाँ रहते होंगे वही जानते होंगे कि वो किस डर के साथ वहाँ जी रहे हैं और हर पल इस डर में है कि कहीं किसी पेड़ के गिरने से उनके घर, उनके आशियाने को नुकसान ना पहुँचे या वो टूट कर बिखर ना जाए। दोस्तों, ये तो इस मसले का एक पहलू है। इसका दूसरा पहलू ये है कि इस पेड़ से निकलने वाली रुई यानी पोलन वहाँ के लोगों के लिए बीमारी का कारण बना हुआ है। पोलन के सीज़न में इन लोगों की जान खतरे में आ जाती है और मई के महीने में इन पेड़ों के पोलन से वहाँ के सभी निवासी बहुत बीमार हुए थे हाल ही में, जिस वजह से उनके इलाज के लिए वहाँ डॉक्टर्स की एक टीम को आना पड़ा था। सोचिए, खुलकर सांस तक नहीं ले सकते यहाँ के रहने वाले, किस मुश्किल में जी रहे होंगे ये लोग, ये आप और मैं मिलकर अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। दोस्तों, इस मसले को लेकर यहाँ के लोकल्स ने कई ऑफिशियल्स को लेटर लिखी, जैसे कि आप देख रहे हैं डीसी गांदरबल, एडीसी गांदरबल, तहसीलदार गांदरबल तक को अपनी प्रॉब्लम्स बताते हुए इन्होंने चिट्ठी लिखी, पर फिर भी अभी तक कोई ऐसी कार्यवाही नहीं हुई जिसमें सोशल फॉरेस्ट्री डिपार्टमेंट ने हरकत में आते हुए इन पेड़ों को कटवाने का काम शुरू किया हो।
जब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अधिकारी अपना ये एक काम नहीं कर पा रहे, इन लोगों की मुश्किलों पर कार्यवाही नहीं कर पा रहे, तो यहाँ सोचने वाली बात यह है कि आखिर इस डिपार्टमेंट में आने वाले बाकी काम कैसे हो रहे हैं। सोशल फॉरेस्ट्री डिपार्टमेंट में सोशल वर्ड लोगों की प्रेजेंस से बनता है, उन्हीं की भलाई के लिए एनवायरनमेंट वाइज ये डिपार्टमेंट काम करता है। पर अब अगर ये डिपार्टमेंट लोगों की बात पर गौर ही नहीं करेगा और इस तरह इनका मसला अनसुना छोड़ देगा तो कैसे कहा जाएगा कि ये डिपार्टमेंट अपना काम कर रहा है। बस इसी बात को सामने लाते हुए हमारी डीसी गांदरबल और कंसर्न डिपार्टमेंट से यही अपील है कि इन लोगों की आवाज़ को अनसुना ना करें। ये लोग वाकई में मुश्किल में जी रहे हैं और इनकी जेन्युइन मुश्किलों पर ध्यान ना देना इनके साथ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी होगी। उम्मीद है कि इन लोगों की आवाज़ को सुना जाएगा और इस और जल्द से जल्द कार्यवाही होगी। तो इसी बात के साथ दोस्तों, हमारी आज की इस पेशकश में, हमारी आज की इस रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही। हम फिर हाजिर होंगे आप सभी के सामने किसी और मुद्दे के साथ या किसी और ऐसी ही एक रिपोर्ट के साथ। तब तक के लिए बाकी खबरों के लिए आप सभी बने रहिए QNS TV के साथ और मुझे यानी आंचल मिस्कीन को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।